आगे वो दोनों औरत को चकमा देकर बहुत ही हंस रहे होते हैं, जिस चक्कर में ये दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ जाते हैं और इन दोनों के बीच फिर से वही प्यार पनपने लगता है जो इन दोनों के बीच पास्ट पे हुआ करता था, जिस वजह से ये दोनों एक दूसरे को Kiss करने ही वाले होते हैं, लेकिन तभी अपने आप को रोक लेते हैं और कहते हैं हमें ये नहीं करना चाहिए, तुम्हारी वाइफ तुम्हारा इंतजार कर रही होगी। तो तारित भी कहता है ते भी तुम्हारा इंतजार कर रहा होगा। और रति ये कहकर वहाँ से चली जाती है और बाहर जाकर अपने आप को होश में लाती है कि वो तारित के साथ ऐसा बिहेव कैसे कर सकती है, उसे अपने पास्ट को भूलकर अपने प्रेजेंट पर फोकस करना होगा, क्योंकि अब वो दोबारा पास्ट में जाकर अपने आप को तकलीफ नहीं दे सकती। इसलिए रति सीधा घर जाती है जहाँ पर ते उसका इंतजार कर रहा होता है। तो रति सीधा ते के गले लग जाती है और कहती है चलो शादी कर लेते हैं। तो ते रति के मुंह से ऐसी बातें सुनकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और कहता है तुम्हारी आंटी तो नहीं मान रही, फिर हम कैसे शादी कर सकते हैं। तो रति कहती है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आंटी मानती है या नहीं, मैं बस तुमसे शादी करना चाहती हूँ और अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती हूँ। और रति ये सारी बातें कह ही रही होती है कि तभी उसकी नजर उसकी मॉम पर पड़ जाती है, जिसे देखकर रति पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है। तो थिप अपनी बेटी को देखकर बहुत ही खुश होती है और वो अपनी बेटी की तरफ आगे बढ़ ही रही होती है कि तभी रति ते के सामने ये कह देती है कि वो इस औरत को नहीं जानती और ना ही उसका इस औरत से कोई रिश्ता है। तो थिप जैसे ही अपनी बेटी के मुंह से ऐसी बातें सुनती है, बेचारी के दिल के तो सौ टुकड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करती है पर उसकी बेटी ही उसे पहचानने से इनकार कर देती है। तो थिप चुपचाप वहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर तान्या आ जाती है और वो सबके सामने कहती है कि वो थिप को जानती है, थिप कोई एरी गहरी नहीं बल्कि उसकी अपनी है। आगे रति किसी बहाने से ते को वहाँ से भगाने की कोशिश करती है, पर ते के दिमाग में ये सारे सवाल उठ रहे होते हैं कि आखिरकार वो औरत कौन है और तान्या ने उसे अपनी बहन क्यों कहा। जब तान्या उसे जानती है तो फिर रति ने उसे पहचानने से इनकार क्यों कर दिया। तो रति यहाँ पर बहाना बनाने लगती है कि वो उस औरत को नहीं जानती पर उसकी आंटी उसे जानती है और वो बहाना बनाकर ते को वहाँ से भेज देती है। आगे तान्या रति को खूब डांटती है कि वो अपनी मॉम के साथ इस तरह बिहेव कैसे कर सकती है और उसने ते को क्यों नहीं बताया कि ये उसकी मॉम है। रति का गुस्सा भी फाइनली फूट ही जाता है और वो कहती है क्योंकि मुझे शर्म आती है इन्हें मॉम कहने में, इन्होंने अपने लालच के लिए ड्रग्स बेचा और ड्रग्स की वजह से ये जेल गई। इन्होंने ये भी नहीं सोचा कि इनके जाने के बाद मेरा क्या होगा, इनके जाने के बाद मुझे क्या कुछ नहीं झेलना पड़ा, मेरा बचपन अंधकार में डूब गया, दादी मुझे रोज मारती थी, क्या ये सब देखने के लिए ये आई थी। तो थिप यहाँ पर अपनी बेटी से माफी मांगती है और अपनी बेटी को समझाने की कोशिश करती है कि उसने जो भी किया वो सब उसकी भलाई के लिए किया ताकि वो उसे एक अच्छी परवरिश दे सके, लेकिन उसे नहीं पता था कि ये सब हो जाएगा। पर रति अपनी मॉम की एक बात भी नहीं सुनती, उल्टा अपनी मॉम को कहती है बचपन में आपकी वजह से मेरी पूरी लाइफ बर्बाद हो गई और अब मेरी लाइफ थोड़ी सुधर रही है, तो आप फिर से मेरी लाइफ बर्बाद करने के लिए मेरी लाइफ में आ गई। तो तान्या को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो रति को खींचकर एक थप्पड़ मारती है कि वो अपनी मॉम से इस तरह बात कैसे कर सकती है। और यहाँ पर इन दोनों में बहस चल ही रही होती है कि तभी उधर से ते आ जाता है, क्योंकि ते को ठीक नहीं लग रहा होता है उन दोनों को एक अनजान औरत के साथ छोड़ना, इसलिए ते तान्या से पूछता है कि ये औरत कौन है। तो तान्या यहाँ पर ते को पूरी सच्चाई बताने की कोशिश करती है कि ये उसकी बहन और रति की माँ है, लेकिन तभी थिप बीच में बोल देती है कि वो इन दोनों की नैनी है और इन दोनों को उसने पाल पोस कर बड़ा किया है। रति उसे खास पसंद नहीं करती, इसलिए वो उसे यहाँ पर रहने देने की परमिशन नहीं दे रही। लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं यहाँ से चली जाऊंगी। तो तानिया कहती है, दीदी आप क्यों जाएंगी, आप यहीं पर रहिएगा, ये आपका भी घर है, आप क्यों यहाँ से जाएंगी। तो रति को भी अपनी मॉम के लिए बुरा लगता है क्योंकि उनके पास कोई भी रहने की जगह नहीं होती, तो वो अपनी मॉम को इस घर में रहने की परमिशन दे देती है। और ते को भी इस बारे में कुछ भी पता नहीं चलता कि वो औरत रति की माँ है। इधर तारित की बहन अपनी बहन से कुछ पैसे मांगती है तो ते की मॉम समझ जाती है कि उसकी बहन फिर से जुए में पैसे हार गई है, तो वो उसे पैसे दे देती है और अपनी बहन को समझाने की कोशिश करती है कि वो अपनी लाइफ को इस तरह बर्बाद ना करे। उसके पास एक प्यारा बेटा है जो उसकी इतनी परवाह करता है, वो अपने बेटे की परवाह करे और उसकी खुशियों पर ध्यान दे। तो तारित की मॉम कहती है, मेरी लाइफ आपकी तरह अच्छी नहीं है दीदी, आप कितनी ऐशो आराम में जी रही हैं, लेकिन मैं एक घटिया लाइफ जी रही हूँ। कि तभी उसकी बहन उसे अपनी बीमारी के बारे में बता देती है और कहती है, मैं भी कोई अच्छी लाइफ नहीं जी रही, बल्कि मैं तिल तिल कर मर रही हूँ, इसलिए मैं तुम्हें कह रही हूँ जो भी वक्त तुम्हारे पास है उसे अपने परिवार के साथ बांटो, क्योंकि कब किसे क्या हो जाए कोई भी नहीं जानता। तो तारित की मॉम को अपनी बहन की ऐसी हालत देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है। आगे थिप अपनी बेटी के साथ नजदीकियां बढ़ाने की कोशिश करती है ताकि वो उसकी गलतफहमी दूर कर सके, पर रति अपनी मॉम की एक भी बात सुनने को तैयार ही नहीं होती, उल्टा उन्हें अपने आप से दूर रहने को कहती है। तो बेचारी थिप अपनी बेटी की नफरत को देखकर पूरी तरह से सैड हो जाती है, पर वो हार नहीं मानती और पूरी कोशिश करती है कि वो अपनी बेटी के दिल में फिर से जगह बना सके। अगले दिन तानिया टॉम को लेकर घर से जल्दी निकल जाती है ताकि थिप और रति एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर सके। वेल तानिया ये सारा कारनामा कर तो लेती है पर इसका कोई भी फायदा नहीं होता क्योंकि रति अपनी मॉम को भाव ही नहीं देती और उन्हें इग्नोर करके ऑफिस चली जाती है। आगे तारित ते और रति के सपनों का घर का मॉडल तैयार करके ते को दिखाता है तो ते को वो घर बहुत ही पसंद आता है। तो तारित ते को कहता है, अब तुम्हारा घर भी कुछ दिनों में बनकर तैयार हो जाएगा, इसलिए अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। तो ते जैसे ही तारित के मुंह से ऐसी बातें सुनता है तो वो कहता है, कुछ दिन पहले तो तुम इस शादी के खिलाफ थे और आज तुम मुझे शादी करने के लिए कह रहे हो, आखिरकार ये माजरा क्या है? तो तारित कहता है, मुझे रति को लेकर कुछ गलत फहमी हो गई थी, लेकिन अब सब क्लियर है, वो बहुत ही अच्छी लड़की है और वो तुम्हारा बहुत ही अच्छे से ख्याल रखेगी और तुम्हें उस जैसी लाइफ पार्टनर नहीं मिल सकती, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों शादी कर लो और साथ में खुश रहो। और यहाँ पर तारित अपने दिल पर पत्थर रखकर उन दोनों को एक करने की कोशिश करता है। आगे तान्या रति को समझाने की कोशिश करती है कि उसे अपनी मॉम के साथ इस तरह बिहेव नहीं करना चाहिए, भले ही उसके साथ बुरा हुआ हो लेकिन उसकी मॉम ने कभी भी उसके साथ बुरा करने का सोचा भी नहीं, वो उससे अभी भी बहुत प्यार करती है। अगर तुम अपनी मॉम की तरफ एक कदम बढ़ा ही लोगी तो तुम्हारा क्या जाएगा। तो रति अपनी आंटी की सारी बातें सुन लेती है पर वो अपनी मॉम की तरफ एक कदम बढ़ाने को तैयार ही नहीं होती क्योंकि उसके दिल में अपनी मॉम को लेकर इतनी नफरत होती है कि वो अपनी मॉम को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं होती। आगे तानिया अपने बेटे के साथ नुका छिपी खेल रही होती है कि तभी उधर से ते आ जाता है और वो और वो तानिया को फिर से परेशान करने के लिए उसके साथ प्रैंक करता है, जिसे देखकर तानिया को बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि ये दोनों जब भी एक दूसरे से मिलते हैं ये दोनों सिर्फ लड़ाई ही करते हैं और इन दोनों की लड़ाई भी इतनी क्यूट होती है कि देखने में भी मजा आता है। आगे ते तानिया को अपने साथ वाटरफॉल दिखाने के लिए लेकर जाता है ताकि तानिया वहाँ के नज़ारे को देखकर अच्छा रिव्यू दे सके और ते उस प्लेस को अपने गेस्ट के लिए रिकमेंड कर सके और उसका रिजॉर्ट और चले।
और उसका रिजॉर्ट और चले। दूसरी तरफ़ पेलिन सिया को मारने के लिए उसके घर पहुँच जाता है, क्योंकि सिया अपने सारे कारनामे का इल्ज़ाम पेलिन पर लगा देता है, लेकिन सिया के बंदे पेलिन के इस काम को नाकाम कर देते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। तो सिया यहाँ पर पेलिन को खूब मारता है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई उसे मारने की। तो पेलिन यहाँ पर सिया के सामने हाथ पैर जोड़ने लगता है और उसे एक मौका माँगता है और कहता है, तुम्हारा दुश्मन भी ते है और मेरा दुश्मन भी ते है, मैं उस ते को जान से मार डालूँगा तुम्हारी खातिर, प्लीज़ मुझे एक मौका दो। तो सिया पेलिन को कहता है, तुमने जो हरकत की है, तुम्हें लगता है कि मैं तुम पर भरोसा करूँगा? तो पेलिन यहाँ पर गिड़गिड़ाने लगता है। तो सिया उसकी बात पर गौर करता है और उसे एक मौका दे देता है। इधर वो लोग उस वाटरफॉल की जगह पर पहुँच जाते हैं जहाँ का नज़ारा बहुत ही प्यारा होता है और तानिया को वो नज़ारा बहुत ही प्यारा लगता है। तो तानिया उस जगह को अच्छे से जानने पहचानने लगती है, लेकिन उससे पहले वो अपने बेटे को कहती है कि तुम अंकल के साथ ही रहना, इधर उधर मत जाना, मैं ते अंकल के साथ जाकर इस जगह को अच्छे से देख कर आती हूँ। और तानिया ते के साथ चली जाती है उस जगह को देखने के लिए जहाँ पर इन दोनों के बीच क्यूट सा मोमेंट होता है। तो तानिया को ये सब अच्छा नहीं लगता और वो अपने बेटे के पास जाने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर बहुत बड़ा सांप उसके सामने आकर खड़ा हो जाता है, जिसे देखकर तो तानिया के होश ही उड़ जाते हैं और वो पागलों की तरह चिल्लाने लगती है और ते तानिया को इस तरह चिल्लाते हुए देखकर खूब हंसता है। इधर टॉम पानी में खेलने की बात कर रहा होता है, पर रोम उसे पानी में खेलने के लिए जाने नहीं देता क्योंकि वहाँ पर खतरा होता है। पर टॉम रोम की एक बात भी नहीं सुनता। जब रोम फ़ोन पर बात कर रहा होता है तो टॉम इसी मौके का फ़ायदा उठाकर पानी में चला जाता है और वहाँ जाकर गायब हो जाता है। इधर रोम हर जगह टॉम को ढूंढता है पर उसे कहीं भी टॉम नहीं मिलता। आगे वो लोग जब वापस आते हैं तो वो लोग भी टॉम को ढूंढते हैं पर उन्हें कहीं भी टॉम नहीं मिलता कि तभी वहाँ पर रोम आकर उन लोगों को बताता है कि टॉम कहीं पर गायब हो गया है। तो तानिया ये बात सुनकर तो पूरी तरह पागल हो जाती है और अपने बेटे को इधर उधर ढूँढने लगती है कि तभी उसका बेटा उसे आवाज़ देता है। तो तानिया अपने बेटे को सही सलामत देखकर राहत महसूस करती है। आगे वो लोग टॉम को लेकर वहाँ से वापस जा ही रहे होते हैं कि तभी उधर से भयंकर पानी का तूफ़ान आ जाता है और वो लोग पानी में जाकर फंस जाते हैं। तो ते किसी तरह टॉम को उस पानी के झरने से बाहर निकालता है और उसे कहता है कि तुम ऊपर ही रहना, मैं तुम्हारी मॉम को बचाकर आता हूँ। और ते तानिया को बचाने के लिए चला जाता है, लेकिन पानी का इतना बहाव होता है कि वो दोनों सरवाइव नहीं कर पाते और वहाँ से नीचे गिर जाते हैं। तो टॉम ये सब देखकर पागलों की तरह चिल्लाने लगता है। दूसरी तरफ़ रति को जब पता चलता है कि वो लोग पानी के तूफ़ान में पूरी तरह से फंस गए हैं तो रति ये बात जानकर तो पूरी तरह सदमे में चली जाती है और उसे आंटी और टॉम की बहुत ही फिक्र होने लगती है और वो पागलों की तरह रोने लगती है कि तभी वहाँ पर तारित आ जाता है और वो रति को संभालता है। तो यहाँ पर रति बेहोशी के हालत में तारित को बता देती है कि टॉम उन दोनों का बेटा है, पर तारित ये बात समझ ही नहीं पाता क्योंकि रति इतना धीरे बोलती है कि तारित को उसकी बातें समझ में नहीं आती और रति बेहोश हो जाती है। दूसरी तरफ़ ते और तानिया भी इस तूफ़ान से सरवाइव कर जाते हैं, लेकिन ते को काफ़ी चोट लग जाती है, पर वो ऐसी हालत में भी तानिया का साथ नहीं छोड़ता और उसके साथ मिलकर टॉम को ढूंढता है क्योंकि बेचारा टॉम एक बच्चा होता है और वो अकेले जंगल में सरवाइव नहीं कर सकता, इसलिए वो लोग पागलों की तरह टॉम को ढूँढने लगते हैं। इधर टॉम भी अपनी अंकल इधर टॉम भी अपनी मॉम और अंकल को पागलों की तरह चिल्ला रहा होता है, पर कोई भी जवाब नहीं आता, जिस वजह से टॉम काफी डर जाता है और वो रोते रोते बेहोश होकर वहीं पर गिर जाता है। इधर ते की हालत भी धीरे धीरे खराब होने लगती है तो तानिया कहती है, तुम्हारी हालत बहुत ही खराब है, तुम्हें आराम करना चाहिए। तो ते कहता है, कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ। और वो लोग टॉम को और वो लोग टॉम को ढूँढने लगते हैं, लेकिन तभी अचानक ते चक्कर खाकर नीचे गिर जाता है। तो तानिया को पता चलता है कि ते की हालत सच में खराब है और उसे बहुत तेज बुखार है। तो तानिया ते की बहुत ही अच्छे से देखभाल करती है और उसे ठंड से बचाने की कोशिश करती है। वेल, आपको यहाँ पर इन दोनों का क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। इधर रति टॉम और आंटी को खुद ढूँढने के लिए जंगल में चली जाती है तो तारित भी उसके पीछे पीछे जाता है और कहता है, मुझे पता है तुम अपनी फैमिली को बहुत ही मिस कर रही हो, तो मैं तुम्हें ऐसी हालत में अकेला कैसे छोड़ सकता हूँ? मैं जिससे प्यार कर, उसकी फैमिली खतरे में है जिससे वो प्यार करती है, तो मैं अपने प्यार को अकेला कैसे छोड़ सकता हूँ? मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा उन दोनों को ढूँढने के लिए। और तारित यहाँ पर रति के साथ मिलकर उन लोगों को ढूँढने के लिए चला जाता है। वेल, आगे उन लोगों की मेहनत रंग लाती है और उन लोगों को टॉम मिल जाता है। तो रति टॉम को सही सलामत देखकर बहुत ही इमोशनल हो जाती है और वो पागलों की तरह रोने भी लगती है। दूसरी तरफ वो दोनों साथ में सो रहे होते हैं कि तभी ते की नींद खुल जाती है और वो तानिया को अपने इतने करीब देखकर बहुत ही खुश होता है और उसके साथ शरारत करने लगता है। इधर तानिया को लगता है कि टॉम उसके साथ शरारत कर रहा है, लेकिन जब उसे होश आता है और वो अपने सामने ते को देखती है, वो तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है और वो उल्टा ते पर ही भड़कने लगती है कि जब तुम्हारी नींद खुल गई थी तो तुम उठे क्यों नहीं और तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं। और यहाँ पर ये दोनों फिर से एक दूसरे के साथ कुत्ते बिल्ली वाली फाइट करने लगते हैं। आगे पेलिन ते को मारने के लिए जंगल में पहुंच जाता है और वो उसे जान से मारने की कोशिश करता है। तो ते पेलिन को कहता है कि तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो, मैंने तो तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं किया है। पर पेलिन ते की एक बात भी नहीं सुनता, उल्टा उस पर ही इल्जाम लगाने लगता है कि आज उसकी लाइफ जहाँ पर भी है वो सब उसकी वजह से है, उसकी वजह से उसकी पूरी लाइफ बर्बाद हो गई है। और पेलिन ये कहकर ते को मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर तानिया आ जाती है और वो ते को बचा लेती है और वो दोनों पेलिन के डर से वहाँ से भागने लगते हैं। तो वो पेलिन उन लोगों का पीछा नहीं छोड़ता और उन लोगों के पीछे पीछे वहाँ तक पहुँच जाता है और उन्हें जान से मारने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर ते पेलिन से रिक्वेस्ट करता है कि वो तानिया को यहाँ से जाने दे, क्योंकि इन समय तानिया का कोई भी कसूर नहीं है। पर पेलिन उसकी एक बात भी नहीं सुनता, क्योंकि तानिया ने भी उसके काम में टांग अड़ाई थी, इसलिए वो दोनों को ही मारने लगता है। लेकिन सही टाइम पर तारित आ जाता है और वो पेलिन पर गोली चला देता है, जिस वजह से वो पानी में गिर जाता है और इसी तरह तारित उन दोनों की जान बचा लेता है। आगे वो लोग हॉस्पिटल जाते हैं तो तानिया अपने बेटे को सही सलामत देखकर राहत महसूस करती है। तो तारित तानिया को कहता है कि तुम्हारी भी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें भी अपना चेकअप करवा लेना चाहिए। पर तानिया अपना चेकअप करवाने से मना कर देती है क्योंकि वो अपने बेटे को इस तरह ऐसी हालत में नहीं देख सकती, इसलिए वो अपने बेटे के पास ही रहती है और कहीं भी नहीं जाती। कि तभी उधर से रति और थिप आते हैं और तानिया को कहते हैं कि तुम भी बहुत थक गई हो और तुम्हारे पैरों में भी चोट लगी हुई है, इसलिए तुम्हें घर जाकर आराम करना चाहिए।
चाहिए, अगर तुम इसी तरह खड़ी रही तो तुम्हारी तबीयत और खराब हो जाएगी। पर तानिया अपने बेटे को ऐसी हालत में छोड़कर जाने का नाम ही नहीं लेती। तो रति कहती है, आंटी आप तोम की फिक्र मत कीजिए, मैं उसके साथ रहूंगी, उसका ख्याल रखूंगी, अब बस घर जाकर अपना ख्याल रखिए। तो तानिया ये सुनकर बहुत ही खुश होती है क्योंकि
इतने सालों में पहली बार रति तोम के लिए इतना फिक्र कर रही होती है।
इधर ते की मॉम भी ते को सही सलामत देखकर राहत महसूस करती है और दूसरी तरफ औरन तारित को ऑर्डर देती है कि वो अपनी जान जोखिम में डालकर आइंदा से ऐसी कोई भी हरकत ना करे। तो तारित कहता है तुम मेरी फिक्र मत करो, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, मैं ठीक हूँ। तो औरन कहती है जो भी हो आइंदा से तुम ऐसी हरकत नहीं करोगे, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं कैसे जीती।
आगे वो लोग घर पहुंच जाते हैं तो तानिया अपनी बहन को कहती है कि आज मुझे बहुत ही अच्छा लगा, रति ने पहली बार तोम की फिक्र की। अगर रति इसी तरह तोम की तरफ एक कदम बढ़ाती रही तो वो तोम को भी अपना लेगी।
तो थिप को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो तानिया को कहती है तुम अपना वादा मत भूलो, तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम तोम का ख्याल रखोगी
और तुम उसे अपने बेटे की तरह पालोगी और इसमें रति की कोई भी भागीदारी नहीं होगी। मैंने तुम्हें बचपन से आज तक पाला पोसा है, क्या तुम मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकती? तो तानिया कहती है दीदी आप मुझे गलत समझ रही हैं, मैं कभी भी तोम की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटती। तोम मेरा अपना बच्चा है, मुझे उसकी परवरिश करने में खुशी मिलती है।
और मैं बस इतना चाहती हूँ कि रति और तोम के बीच की दूरियां मिट जाए। इधर रति भी तोम के साथ टाइम स्पेंड करती है और लाइफ में पहली बार रति को तोम के पास रहकर बहुत ही अच्छा लगता है और उसके साथ टाइम स्पेंड करके भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि उसने अपनी नफरत की वजह से तोम को कभी भी टाइम ही नहीं दिया होता है, लेकिन आज वो उसके साथ इतना अच्छा टाइम स्पेंड करके बहुत ही खुश होती है। इधर औरन पागलों की तरह तारित का इंतजार कर रही होती है, पर तारित अभी तक घर नहीं आया हुआ होता है। तो औरन तारित को कॉल करती है और उसे पूछती है कि वो घर वापस कब आएगा। तो तारित उसे बताता है कि आज वो घर नहीं आएगा, आज वो हॉस्पिटल में ही ते के साथ रहेगा और वो ये बहाना बनाकर कॉल कट कर देता है। तो औरन को बहुत ही गुस्सा आता
क्योंकि वो अपने पति को एक मिनट के लिए भी अपनी नजरों से दूर नहीं जाने देना चाहती। आगे ते और तारित दोनों ही मिलकर तोम से मिलने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर
ते रति से सिर्फ तानिया के बारे में ही पूछता रहता है कि उसकी तबीयत कैसी है, वो कहाँ पर। तो रति ते को बताती है कि उसकी आंटी की हालत बहुत ही खराब है, वो तो यहाँ से जाना भी नहीं चाहती थी टॉम को छोड़कर, लेकिन मैंने ही उन्हें जिद करके घर भेजा है ताकि वो थोड़ा आराम कर सके। तो ते जब जानता है कि तानिया की तबीयत बहुत ही खराब है तो ते तानिया से मिलने के लिए उसके घर जाता है और उसके दरवाजे को भी लॉक करता है, पर कोई भी दरवाजा नहीं खोलता कि तभी ते को पता चलता है कि इन लोगों ने तो दरवाजा लॉक ही नहीं किया है और उल्टा तानिया बेसुध होकर सोई हुई है। तो ते तानिया के पास जाता है और उसे उठाता है और कहता है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है जो तुम बिना गेट लॉक किए ही सो गई, अगर कोई अंदर आ जाता और तुम्हारे साथ कुछ हो जाता तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेता। और यहाँ पर भी ते तानिया को चिढ़ाने से बाज नहीं आता और तानिया ते की ऐसी हरकत से पूरी तरह से परेशान हो जाती है और उसे अपने घर से भगाने लगती है। लेकिन तभी उसकी तबीयत अचानक खराब हो जाती है और वो और वो ते के बॉडी पर ही उल्टी कर देती है और बेचारा ते ये सब देखकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है। आगे ते अपने कपड़े को साफ करता है और उसके बाद वो तानिया के कपड़े को साफ करने के लिए जाता है, पर तानिया इस तरह बेसुध रहती है कि उसे खुद कुछ ख्याल नहीं रहता कि उसके साथ क्या हो रहा है। तो ते पूरी कोशिश करता है कि वो तानिया को उठाकर उसे फ्रेशन अप करवा सके, पर तानिया नहीं उठती और बेचारे ते के अंदर भी इतनी एनर्जी नहीं होती क्योंकि वो भी जख्मी होता है और वो तानिया को उठा उठाकर इतना थक जाता है कि वो तानिया के बगल में ही वहीं पर सो जाता है और ये दोनों पहली बार एक साथ एक बेड पर सोते हैं। इधर टॉम भी उठ जाता है और अपनी मम्मी को ढूंढने लगता है। तो रति टॉम को चुप करवाने की बहुत कोशिश करती है पर वो नहीं करवा पाती कि तभी उधर से तारित आता है और वो टॉम को शांत करता है और उसे स्टोरी सुनाकर अच्छे से सुला देता है और तारित को ये सब करके बहुत ही अच्छा लगता है। आगे तारित रति को कहता है कि तुम बहुत ही अच्छा बच्चा है, अगर हम दोनों की शादी हुई होती
तो हमारे पास भी टॉमी की तरह एक क्यूट बेबी होता जिसके साथ हम दोनों
हंसी खुशी रहते। तो रति को ये सब सुनकर अच्छा भी लगता है और बुरा भी लगता है और वो तारित को कहती है आप पास्ट की बातों को याद करने से कोई फायदा नहीं है, अब हम दोनों के रास्ते अलग हो चुके हैं। पर तारित रति को अपने आप से दूर करने के लिए तैयार ही नहीं होता और वो रति को कहता है कि मैं अभी तुमसे प्यार करता हूँ और मुझे पता है तुम भी मुझसे प्यार करती हो और अभी इतनी भी देर नहीं हुई है कि हम हमारे रिश्ते को एक और मौका नहीं दे सके। और यहाँ पर तारित रति को और यहाँ पर तारित रति को उस दिन की पूरी बात बता देता है कि वो उस दिन उसके पास क्यों नहीं आ पाया। तो रति कहती है जो भी हो, अब हमारे रास्ते अलग हो चुके हैं, तुम्हारी शादी हो चुकी है और मेरी शादी होने वाली है, इससे अच्छा होगा कि हम दोनों एक दूसरे से दूरी बनाकर रखें। तो तारित कहता है मैंने बहुत कोशिश की कि मैं तुमसे दूरी बनाकर रखूं,
पर मैं ये नहीं कर पाया क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं पूरी जिंदगी सिर्फ तुमसे ही प्यार करता रहूंगा
और मुझे पता है कि तुम भी मुझसे प्यार करती हो, करती हो ना। तो रति भी अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल नहीं कर पाती क्योंकि वो अभी तारित से प्यार करती है और ये दोनों इमोशनल होकर एक दूसरे को हग कर लेते हैं और खूब रोते हैं। दूसरी तरफ वो दोनों साथ में सोए हुए होते हैं और एक दूसरे के साथ बहुत ही प्यारे लग रहे होते हैं। आगे जब जब तानिया की नींद खुलती है और वो अपने पास ते को सोया हुआ देखती है, वो तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है और यहाँ पर तानिया को ये गलतफहमी हो जाती है कि कल रात ते ने उसका फायदा उठाया और उन दोनों के बीच वो सब हो गया जो नहीं होना चाहिए था। और बेचारी तानिया यही सब सोच सोच कर पूरी तरह से पगला रही होती है और वो अपना सारा गुस्सा ते पर निकालती है। तो ते तानिया को समझाने की कोशिश करता है कि जैसा वो समझ रही है वैसा उन दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ, पर तानिया उसकी एक बात भी नहीं सुनती। तो ते भी उसकी गलतफहमी को दूर नहीं करता क्योंकि तानिया उसकी बात को सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती।
और ते तानिया की इस बेवकूफी भरी बातों को सुनकर बहुत ही हंसता है।
दूसरी तरफ औरन भी हॉस्पिटल में आ जाती है और औरन को पता चल जाता है कि ते कल रात से ही हॉस्पिटल से गायब है। अगर ते रात भर हॉस्पिटल में नहीं था तो उसका पति हॉस्पिटल में किसके साथ था। और यहाँ पर औरन को ये गलतफहमी हो जाती है कि उसका पति
पूरी रात तानिया के साथ था। तो यहाँ पर तारित औरन को समझाने की बहुत
कोशिश करता है पर औरन उसकी एक बात भी नहीं सुनती और वो सीधा तानिया के पास जाती है और उसे खींचकर एक थप्पड़ मारती है और उसे खूब बुरा भला कहती है कि अभी बच्चा तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे पति पर डोरे डालने की, तुम्हें क्या लगता है कि मैं इतनी आसानी से अपने पति को तुम्हें दे दूंगी?
मैं तुम जैसी औरतों को बहुत ही अच्छे से जानती हूँ, तुम लोगों को जहाँ पैसा दिखता है तुम लोग वहीं पर अपनी नाक घुसेड़ने लगती हो,
लेकिन मैं तुम्हें तुम्हारे प्लान में कामयाब होने नहीं दूंगी। तो तानिया को भी और उन पर बहुत ही गुस्सा आ जाता है क्योंकि यहाँ पर बिना किसी गलती के उसने उसे थप्पड़ मारा होता है। तो वो भी कहती है, अपना पति तो तुमसे संभलता नहीं और तुम मुझे यहाँ पर लेक्चर देने के लिए आई हो। क्या पता तुम्हारा पति तुमसे बोर हो गया होगा, इसलिए तुम्हारे साथ रात बिताना नहीं चाहता और बाहर में आसरा ढूंढता है। तो औरन जैसे ये सारी बातें सुनती है वो तो पूरी तरह से पगला जाती है और उसकी तबीयत भी खराब हो जाती है। और तानिया उसे उसकी हाल पर छोड़कर वहाँ से चली जाती है और वो सीधा रति के पास जाती है और उससे पूछती है कि उसके और तरित के बीच क्या चल रहा है, क्या तरित कल रात उसके साथ था। तो रति यहाँ पर अपनी आंटी को कुछ भी नहीं बता पाती। तो यहाँ पर ठिप अपनी बेटी की साइड लेती है और कहती है, तुम क्या बकवास कर रही हो, मेरी बेटी और उस तारित का क्या चक्कर होगा। तो तानिया कहती है, अगर ये बात नहीं है तो फिर औरन को क्यों ऐसा लगता है कि मैं उसके पति को छीनने की कोशिश कर रही हूँ।
तो थिप कहती है, ये बात तो तुम्हें खुद से पूछनी चाहिए कि आखिरकार तुम ऐसा क्या कर रही हो जो औरन को ऐसा लग रहा है कि तुम उसके पति को छीनने की कोशिश कर रही हो। और यहाँ पर थिप सारा इल्जाम तानिया पर ही लगा देती है। तो बेचारी तानिया बहुत ही कंफ्यूज हो जाती है कि आखिरकार उसने ऐसा क्या किया है जो औरन उस पर शक कर रही है।
और रति चुपचाप सारी बातें सुनती है पर किसी को सच्चाई नहीं बताती।